कॉद वेस्टन म्यूजिक में एक कंसेप्ट होता है कॉद्स का आप सभी का जो संगीत सीखते हैं वो कहीने कहीं वेस्टन म्यूजिक जब सुनते हैं या फिर यह कहें कि इंडो वेस्टन जब सुनते हैं आज कल के जो बॉलिवुड गाने हैं या फिर वो अगर हम सुनते हैं तो हमारे दिमाग में ये जो word है ये बहुत गूमता है कि chords कैसे बजते हैं, chords का कैसे use होता है और एक होती है Indian classical की melody, अब melody में chords नहीं है, melody मतलब एक-एक स्वर लगे हुए हैं, एक साथ एक से एक जुड़े हुए हैं और एक-एक स्वर समबाद है, है ना, तो melody और chords, इनका आवस में थोड़ा संबंद बिठाते हैं, तो एक नया fusion निकल के आता है, तो आज हम वही कुछ जानेंगे, हमारे जो basic 10 थाठ हैं, जो भरतिय शास्त्री संगीत के हैं, Indian classical के जो 10 थाठ हैं, उन में क्या-क्या chords लग सकते हैं, आज उस पर हम चर्चा करेंगे, पूरा अगर आप वीडियो देखते हैं, तो आप समझ आप पाएंगे कि पहली काली से थाठ बिलावल, भैरवी, पूरवी, मारवा, कल्यार, तोड़ी, भैरव, काफी, आसावरी, इन सब में खमाज में, इन सब में कौन-कौन से chords लगते हैं, तो मैं पहली काली से आपको थोड़ा बताने की कोशश करूँगा कि major minor में कैसे-कैसे chords लगते हैं, और बाकी जो है वो आपको खुद को आगे देखना होगा, तो पूरा वीडियो देखी और जानिए कि chords और थाटों का क्या संबंध है घर बैठे निशुलक संगीत सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें रियाजाब से एक जगडा नहीं के तुम से कहें हाल ऐसा नहीं के तुम से कहें हाल ऐसा नहीं सब समझते हैं और सब चुप हैं कोई कहता नहीं के तुम से कहें एक जगडा नहीं के तुम से कहें हाल ऐसा नहीं मुझे काफी पसंद है इसलिए मैंने इसका एक शेर और एक मतला पेश करना चाहा थाके आप सब लोगों तक कुछ एक नया पहुंचा सकों तो आईए अब बात करते हम कॉट्स पर और दस थाटों पर सबसे पहले तो आप एक कॉपी निकाल लीजिए और आपके टेबल बना लीजिए जिसमें कि यहां माइनर और यहां माइनर आप लिख लीजिए और उपर स्केल का नाम लिखा हुआ है अब एक एक करके थाटों का नाम लिख लीजिए कि सबसे पहले बिलावल थाट फिर आपका भैरवी थाट फिर आपका कल्यान थाट भैरव काफी घमाज असावरी मारवा पूरवी तोड़ी यह स्वराएंगी नहीं के नुसार दस थाटों करम है आप कोई सभी करम आप लियान में मध्यम तीवर है भैरव में रे धा कोमल है काफी में गनी कोमल है और खमाज में नी कोमल है आसावरी में गध नी कोमल है और मारवा में रे कोमल मध्यम तीवर है पूरवी में रे कोमल धा कोमल मध्यम तीवर है और तोड़ी में रे गध तीनों कोमल है और मध्यम तो यह पहले इनके विकृत कौन-कौन से लग रहे हैं वो जान लिए हमने अब यह जानना जरूरी है पाउड बेसिक जो कॉड्स हैं वो मेजर और माइनर होते हैं और माइनर भी सागप से बनते हैं लेकिन उसमें गर कॉमल होता है ठीक है तो अब हम इसमें जानेंगे कि कैसे हम सारे गमा पधनी सा लगाने के बावजूद उसमें भी अलग-अलग सागप सागप ढूंडते हैं यह आपको समझने वाली बात है कॉड्स के उपर मैंने कुछ वीडियो बनाये उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उनको जरूर देखें ताके और अच स्केल से आप खुद निकाल लीजिएगा बड़ा इजी प्रोसीजर है तो यह आपको कही न कहीं काम आता है जब आप शायद गिटार अगर प्ले करवाएंगे अपने सॉंग्स में आर उसमें तो कहीं न कहीं एक रिलेशन बैठ जाता है और घजलें अभजन ऐसे जब आप गाते हैं तो उसमें भी आप हार्मोनियम पर अगर गाते बजाते हैं तो chords लगाना आपके लिए थोड़ी आसानी होगी तो अगली स्क्रीन जो भी आप देखेंगे वो harmonium की होगी और उसमें आप समझ पाएंगे कि कैसे chords लग रहे हैं और कौन-कौन से स्वरों का हम यूज कर रहे हैं और सारे गमपधनीसा में से ही कैसे सागप सागप अलग-अलग निकाल रहे हैं क्योंकि सागप जब आप दूसरा निकालेंगे तो स्केल आपको बदलना पड़ेगा लेकिन थाट नहीं बदलेगा तो वह कैसे होता है वह आप देखेगा पूरा वीडियो आप सारे स्वरों को आप देख लिजिए उपर नीचे सागप पधनीसा सारे गमा पधनीसा सारे गमा कौन-कौन से स्वर लग रहे हैं वह आपको मालूम होना चाहिए उसके बाद सागप बनाना शुरू कीजिए सबसे पहले सागप इनके इंग्लिश नाम भी आप जान सागप इसको अगर उल्टा भी कर दो तो भी यह प, सा, ग, बन जाएगा और उल्टा कर दो ग, प, सा तो कौड लगवग यह ही है सावी आइड कर दो उपर फली यह ना यह गप साग यह कर दो पर यह कॉड यह सेमी कॉड है पसा गप यह कर दो फली या यह कर दो तो बिलावल का पहला कॉड बनता है मेजर C-sharp माइनर C-sharp नहीं बन सकता क्योंकि गखोमल करना पड़ेगा और गखोमल बिलावल में लगता नहीं ठीक है तो इसमें यह कॉड बन सकता है अब रिशप से आते हैं अब रिशप को अगर सा मानते हो और फिर अगर कॉड बनाते हो तो क्या बनता है तो यह क्या बना D-sharp माइनर क्योंकि सा अब D-sharp से मानों आप सारे गम अपदर निसा निकालता हो इसके लिए आपको थार्ट स्केल्स का नौलेज आना ज़रूरी है और उसके लिए आपको वो टेबल मालूम होने चीज़ों है कि पहले आता है सा फिर आता है कोमल रे शुद्रे अगर यह मालूम है तो यह हर स्केल से निकलता है यहां से सा अब यहां से जो कौड बना तो यह क्या बना सा ग प और ग कौन सा बना सा रे ग यानि ग कोमल दूसरी काली के हिसाब से तो यह अपना हो गया डी शार्प माइनर तो बिलावल का पहला कौड है सी शार्प मेजर दूसरा कौड है डी शार्प माइनर अगर इसको आप रिवर्स भी कर दो तो तो भी यह वही कौड है कैसे भी बजा लो गप सा करके बजा लो पसा गप करके बजा लो यह ऐसे बजा रहे हैं तो अब लेकिन निर्भर यह करता है आप कौन सा कॉर्ड पे स्ट्रेस देना चाहते हो अगर आपने यह बजाया तो क्या साउंड कर रहा है और अगर यह बजाया तो क्या साउंड कर रहा है क्योंकि आटोमेटिकली उसमें जो है उसमें टिकाव इस पर तो feel के हिसाब से आपको chord लगाना पड़ते हैं, अब जैसे चल रहा है, ये भी लगाया जा सकता है, ये भी दिशब के हिसाब से ही लगेगा, लेकिन ये क्या chord हुआ, C, C minor, क्योंकि C के हिसाब से सारे, ग, कोमा लेए, ये भी बन सकता है, ये भी बन सकता है, इसी सूर के साथ कौन कौन सा बन सकता है वह बता रहा हूं आपको तो बिलाफल के अंदर कितने कॉट्ट वन रहे हैं वो सब आपको मालूम होना चाहिए कि मेजर सी शाप मेजर बन रहा जैसे की है नौग और ये यह ना तो मेजर कॉर्ड है सेमी कॉर्ड है और एक और बनता है जो है और यह है आपका एफ एफ माइनर क्योंकि सारे गखोमल है तो एफ माइनर बन गया यह बना एफ शार्प मेजर अब इसको रिवर्स भी कर दोगे तो भी वही बनेगा लेकिन इसके साथ और कुछ नहीं बना सकते है इसको सा रखोगे तो सागप बना लिया लेकिन इसको गंधार मानोगे तो यह बनता है कॉर्ड है ना लेकिन वो बन नहीं सकता है क्योंकि यह दोनों सोर राग में लगते हैं हमारे थार्ट में नहीं लगते हैं तो पहला यह दूसरा यह यह भी मान सकते हैं इसके साथ इतन सेम कॉर्ड है ये भी बनाया जा सकता है जो की है A sharp minor ये A sharp है सागप A sharp minor भी बन रहा है और ये तो G sharp ही है major नी के साथ और नी के साथ C minor भी बनता है है ना, तो कौन कौन से हो गए नी कि ये सारे कम अपदनी सा बजाते हैं समय आप यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि स्वर्वों का टिकाव अलग-अलग हो रहा है ये जब आप सारे कम अपदनी सा को chords में बजाना चाहें तो ऐसे बच सकता है तो आप देख रहे हैं मैं भराव के लिए किन-किन सोरों को यूज कर रहा हूं मतलब नियम अनुसार सही है लेकिन ठाट में कहीं प्रयोग नहीं हुआ और नकि ये ये दोनों नहीं हुए क्योंकि ये ठाट के साथ मैच नहीं कर रहे हैं जो यूज हुए वो क्या थे ये लगबग कॉर्ड इस्तमाल हुए अब अगर आप इसी में भैरवी थाट में जाएंगे तो आपको कोमल लगाने पड़ेंगे और ये सी शाप माइनर से शुरुआत होती है ऐसे ही करके और भी बहुत सारे कॉर्ड बन रहे हैं लेकिन वो हम जानेंगे आगे इन फ्यूचर तब तक आप धूंड़िये कॉर्ड क्यूंकि बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा अगर मैं ऐसे करके सारे कॉर्ड जिसमें बता दूंगा तो कोशिश करता हूं अगले वीडियो में बताता हूं कि भैरवी थाट में कौनसे कॉर्ड लगते हैं तो तब तक